हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का ATULYA RAS ONLINE CLASSES में। मैं सुनील बादू प्रस्तुत हूँ लेकर के राजस्थान की कला व संस्कृति। और राजस्थान की कला व संस्कृति में दोस्तों हम राजस्थान के लोक संत पढ़ रहे थे दोस्तों, और लोक संतों में हमने दो तीन संत कर भी लिए थे जो कि इत्मीनान से आप लोगों को पसंद भी आए थे और आप लोगों के अच्छे कमेंट आए, जिससे हौसला भी हमारा बढ़ा। और नेक्स्ट हम ज़्यादा वक्त को ज़ाया नहीं करते हुए आगामी कुछ संतों की बात जो कि रहे हुए हैं, महत्वपूर्ण है आपके सिलेबस के दृष्टिकोण से, तो उनकी बात कर लेता हूँ। देखिएगा दोस्तों, आज हम बात करेंगे, एक तो बात करने वाले हैं संत धन्ना की, संत धन्ना जी, समझ में आए दोस्तों? तो संत धन्ना जी की थोड़ी बात कर लेते हैं अपन। यहाँ विजिबल होगा सभी को, अच्छे से दिख रहा होगा दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है, आप इत्मीनान से जुड़े रहें। किसी को किसी प्रकार का संशय हो तो कमेंट कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप जो है ज़रूर पूछ लीजिए। ये जो है जाट वंशीय थे, एक तो प्रमुख बात यह है धन्ना जी में कि किस वंश से रिलेटेड थे, तो जाट वंशीय थे। और फिर सबसे ज़्यादातर प्रश्न पूछा गया है कि इनके गुरु कौन थे, तो उत्तर भारत में आपको सभी को ज्ञात है कि रामानंद भक्ति परंपरा को लेकर के आए थे, तो संत धन्ना के जो गुरु हैं वो रामानंद जी हुए। समझ में दोस्तों? <clears throat> फिर जो है इनके, इन्होंने कुछ उपदेश दिए, धन्ना जी ने कुछ उपदेश दिए। इन उपदेशों को एक ग्रंथ में सम्मिलित किया गया है, यानी संग्रहित किया गया है। उस ग्रंथ का नाम जो है इनका वो मिलता है हमें धन्ना जी की आरती। क्या मिलता है दोस्तों? धन्ना जी की आरती नामक ग्रंथ में संग्रहित है। आरती नामक ग्रंथ में संग्रहित किसके उपदेश हैं? संत धन्ना के उपदेश हैं दोस्तों। तो मैं भी बहुत अच्छा लग रहा होगा आपको पढ़ करके। और टॉपिक टू टॉपिक बात करेंगे दोस्तों। ATULYA RAS ONLINE की एक ये विशेषता है कि आपको बिल्कुल प्रकरण से संबंधित ही बात की जाएगी, अन्यथा कोई भी फैक्ट ना तो मैं बढ़ा चढ़ा के प्रदर्शित करूंगा यहाँ, ना ही हमारी टीम में ऐसा किया जाता है ATULYA RAS ONLINE पे। केवल आपको एक सिलेक्टेड मैटर देना है जहां से आपका क्वेश्चन पुट हो जाए और आपका काम चल जाए। इस तरह का काम हमें करना है, इतना ही वक्त हमारे पास है। तो फिर जो है आगे बात करते हैं। <clears throat> तो धन्ना जी के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने जो भगवान कृष्ण जी हैं, कृष्ण जी की मूर्ति को, किसको, कृष्ण जी की मूर्ति को बलपूर्वक भोजन करवाया था। क्या करवाया था? बलपूर्वक भोजन करवाया। क्या करवाया दोस्तों? भोजन करवाया। किसने करवाया? संत धन्ना ने करवाया था। समझ में आई दोस्तों? और फिर जो है एक बार प्रश्न ये पूछा गया कि संत धन्ना के कितने पद जो हैं गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, धन्ना जी के चार पद, कितने? चार पद गुरु ग्रंथ साहिब। ये गुरु ग्रंथ साहिब जो है सिखों का सबसे बड़ा धार्मिक ग्रंथ, जो कि सत्रह सौ निन्यानवे में रोपड़ पंजाब, सॉरी सोलह सौ निन्यानवे में रोपड़ पंजाब के अंदर ननका जो गुरु गोविंद सिंह जी है उन्होंने पांच ककारों की स्थापना की और गुरु गुरु ग्रंथ जो गुरु ग्रंथ साहिब है इसको सर्वे सर्वा घोषित किया था <clears throat> रोपड़ पंजाब में, और पांच ककारों की स्थापना की। और उसके बाद जो गुरु परंपरा खत्म हुई, दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह और उन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब को क्या बना दिया, सिख धर्म का सर्वे सर्वा बना दिया था। तो धन्ना जी के चार पद किस में, गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं। इस तरह से आप लिख सकते हैं, संकलित हैं। कुछ बातें मैं आपको वैसे ही बताऊंगा, <clears throat> ज़्यादा नहीं लिखा जाएगा मैटर, केवल आप सुनिए, आपको बहुत ज़्यादा है आनंद आने वाला है। तो सबसे ज़्यादा अगर अपन बात करें तो प्रश्न ये भी पूछा गया है कि संत जो धन्ना है इनकी समाधि कहाँ है। तो समाधि के विषय में आप लिख लीजिएगा दोस्तों कि एक स्थान है गलता जी। कौन सा स्थान? गलता जी। और ये गलता जी जो जगह है आपकी ये पड़ती है दोस्तों जयपुर जिले में। कहाँ पर अवस्थित है ये? जयपुर जिले में है। और इस गलता जी को आपको पता है कि राजस्थान में मंकी वैली कहा जाता है, क्योंकि बंदरों की बहुतायत मात्रा के कारण इसको मंकी वैली भी कहा जाता है। और उत्तर तोतादरी भी इसी स्थान को कहा जाता है गलता जी को, जो कि जयपुर में अवस्थित है। <clears throat> फिर जो है एक बार प्रश्न ये आया था कि राजस्थान के ऐसे कौन से संत थे जो कि राजस्थान छोड़ करके बनारस गए। तो संत धन्ना ऐसे संत थे। संत धन्ना इस तरह से लिखिएगा, संत धन्ना राजस्थान छोड़कर छोड़कर बनारस गए। कहाँ गए दोस्तों? बनारस गए। और यहीं पर क्या किया था? रामानंद को गुरु बनाया था। किसको जी? रामानंद को गुरु बनाया। समझ में आई दोस्तों बात? तो रामानंद जी को गुरु इन्होंने यहीं से बना लिया था। <clears throat> किसने? संत धन्ना की बात अपन कर रहे हैं दोस्तों। फिर जो है ए, मान्यता की बात करें तो भगवान कृष्ण की मान्यता जो है ये मतलब कि भगवान कृष्ण को बहुत ज़्यादा मानते थे। और सबसे ज़्यादा जो लोकप्रिय मान्यता है संत धन्ना जी की अगर बात करें स्पेसिफिक, तो पंजाब में जो है इनकी ज़्यादा मान्यता है संत धन्ना की। समझ में आई दोस्तों? और एक और प्रश्न इनके संदर्भ में पूछा गया है, <clears throat> अभी बातों से याद आया तो आपको बता देता हूं कि इनका जो जन्म स्थान है दोस्तों, बहुत बार परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है जन्म स्थान।
तो जन्म स्थान एक जगह पड़ती है धुवन। कौन सी जगह है? ये धुवन गांव है और ये जो आपका धुवन गांव है ये टोंक जिले में है। कहाँ अवस्थित है दोस्तों? टोंक जिले में है राजस्थान के। और सारी बातें मैं आप तक प्रेषित कर चुका हूं कि संत धन्ना जी जाटवंशीय थे, गुरु रामानंद थे। उपदेश धन्ना जी की आरती नामक ग्रंथ में संग्रहित है। कृष्ण जी की मूर्ति को इन्होंने क्या करवाया? बलपूर्वक भोजन करवाया था। और चार पद जो है इनके किस ग्रंथ में? गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित हैं। समाधि जयपुर में, जयपुर में किस स्थान पर? गलताजी में, जिसे उत्तर तोताद्री कहा जाता है, मंकी वैली के नाम से भी जाना जाता है। और संत धन्ना राजस्थान छोड़ करके कहाँ जाने वाले संत थे? राजस्थान से बनारस गए और वहां रामानंद जी को क्या बनाया? अपना गुरु बना लिया। और जन्म स्थान धुवन, और धुवन गांव जो है टोंक में पड़ता है। एक जन्म स्थान मैं आगे बताऊंगा आपको धोली दूब। उस धुवन को, धुवन और धोली दूब में प्राय क्या है कि बच्चों में कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे। तो ये जो धोली दूब है ये स्थान अलवर का है, धोली दूब वाला। और यहाँ संत हुए हैं एक लालदास जी। कौन हुए हैं? लालदास जी। तो संत लालदास जी का जो जन्म है वो धोली दूब अलवर में हुआ था, लेकिन संत धन्ना का जो जन्म है वो धुवन गांव टोंक में हुआ था। दोस्तों मैं भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा संत धन्ना के बारे में। नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं प्रिय विद्यार्थियों। नेक्स्ट अपन आगामी बात करते हैं संत लालदास की। संत लालदास जी की बात करते हैं तो संत लालदास जी जो है प्रिय विद्यार्थियों, इनके जो पिता हैं उनका नाम मिलता है चांदमल। क्या मिलता है दोस्तों? चांदमल नाम मिलता है पिता का। और माता का नाम मिलता है हमें समदा। माता का नाम क्या मिलता है? समदा है। इसी तरह से डिटेल और लिखना चाहो तो इनकी जो पत्नी है उसका नाम भागोरी मिलता है। क्या मिलता है? भागोरी करके इनकी पत्नी का जो है नाम हमें मिलता है। और जो इनकी पुत्री थी एक, वो पुत्री का नाम मिलता है हमें स्वरूपा। क्या मिलता है दोस्तों? स्वरूपा नाम मिलता है पुत्री का। माता का नाम समदा। और फिर जो है डिटेल में अपन लिखेंगे तो जन्म अभी अभी मैंने प्रेषित किया था जब धन्ना जी के बारे में आपको बता रहा था। तो जन्म एक जगह है धोली दूब करके एक गांव है, और ये धोली दूब जो है अलवर में पड़ती है। किस स्थान पे पड़ती है ये जगह? अलवर जिले में पड़ती है प्रिय विद्यार्थियों, जहां पर इनका जन्म हुआ संत लालदास जी का। फिर जो है एक बार परीक्षा में पूछा गया था कि इनका जो वास्तविक नाम है वो क्या है, तो वास्तविक नाम के बारे में दोस्तों लिखिएगा। इनका जो वास्तविक नाम है वो खुदा बख्श करके हमें मिलता है। क्या मिलता है? खुदा बख्श नाम से इन्हें जाना जाता था। वास्तविक नाम इनका खुदा बख्श ही था। फिर जो है इनका मुख्य स्थल, तो मुख्य स्थल के बारे में अपन बात करते हैं तो एक स्थान पड़ता है भरतपुर के अंदर और उस जगह का नाम है नगला जहाज। ये काफी बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि लालदास जी का मुख्य स्थल कौन सा है, तो नगला जहाज। और ये जो जगह आपकी पड़ती है ये भरतपुर जिले में पड़ती है। कहाँ पड़ती है दोस्तों? भरतपुर जिले में। यही मुख्य स्थान है लालदासी संप्रदाय की अगर अपन बात करते हैं तो। <clears throat> फिर जो है अगर संप्रदाय का नाम मैंने ले लिया था, थोड़ी एक बात और ले लीजिए यहाँ पे कि इनके द्वारा जो चलाया गया पंथ था, जो चलाया गया पंथ था इनके द्वारा, उसे कहते थे लालदासी। कौन सा पंथ? लालदासी पंथ के नाम से इनके पंथ को जाना जाता था। समझ में आई दोस्तों बात? <clears throat> फिर जो है ये जो मूल रूप से थे ये मुसलमान थे लालदास जी। हालांकि इस जो आपको वास्तविक नाम लिखा है खुदाबख्श, इससे भी आप आइडिया लगा सकते हैं कि ये मूल रूप से क्या थे, मुस्लिम थे। और मुस्लिम होते हुए भी ये राम भक्त थे, सबसे बड़ी बात। फिर जो है <clears throat> लालदासी जो संप्रदाय है आपका, लालदासी पंथ कह लीजिए या इसको संप्रदाय अपन बोल सकते हैं, लालदाय लालदासी संप्रदाय के नाम से भी इसको पूजा जाता है। तो इसकी जो सर्वाधिक मान्यता है, लालदासी पंथ की बात करूं, सर्वाधिक मान्यता लालदासी संप्रदाय की जो सर्वाधिक मान्यता है या पंथ की जो मान्यता है वो मेव जाति में है। अलवर भरतपुर में आपको पता है ये क्षेत्र जो है जियोग्राफिकल लैंग्वेज में इसको मेवात के नाम से जानते हैं। अलवर भरतपुर वाला धौलपुर वाला जो क्षेत्र है इसको अपन मेवात, मेव जाति के बाहुल्य के कारण यहाँ जो है इस क्षेत्र को क्या कह दिया गया, मेव कह दिया गया था। समझ में दोस्तों, मेव जाति भी है यहाँ पर जो कि मुस्लिम संप्रदाय की है। तो <clears throat> इसके बाद अपन बात करते हैं कि मूल रूप से अगर संत लालदास जी की मैं बात करूं तो मैंने आपको बताया कि इनका वास्तविक नाम खुदा बख्श और ये मुसलमान थे। और ये काम क्या करते थे, ये वास्तव में एक लकड़हारे थे। क्या थे? लकड़हारे थे। जंगल से लकड़ी वगैरह लाया करते थे काट के और बेच करके अपनी आजीविका का वहन करते थे। समझ में? इन्होंने जो शिक्षा प्राप्त की दोस्तों, शिक्षा की बात थोड़ी कर लेते हैं अपन यहाँ। तो इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी गद्दन चिश्ती से। किससे? गद्दन चिश्ती से कहते हैं कि इन्होंने शिक्षा प्राप्त की थी। और ये जो लालदासी संप्रदाय है इसकी अगर अपन बात करते हैं लालदासी संप्रदाय की, तो इसमें जब किसी अनुयायी को, यानी अनुयायी को जो दीक्षित किया जाता है, यानी दीक्षा दी जाती है, तो दीक्षित जब किया जाता है तो प्रिय विद्यार्थियों क्या होता है <clears throat> कि उस अमुक व्यक्ति को जो इसमें शिक्षा या दीक्षा लेना चाहता है तो उसको दीक्षा देने से पहले गधे पर बैठाया जाता था। किस पे? गधे पर बैठाकर बैठाकर और काला मुंह कर दिया जाता था। क्या कर दिया जाता? काला मुंह कर दिया जाता था उसका, और पूरे गांव का चक्कर लगाया जाता था। समझ में? पूरे गांव में उसे क्या करते, घुमाते, गधे पर बैठा करके काला मुंह करके उसे क्या कर दिया जाता कि पूरे गांव का चक्कर लगाते। और ये इसलिए किया जाता था कि उसके अंदर अहंकार बिल्कुल भी ना रहे, अहंकार है उसका घमंड जो है, स्वाभिमान जो है वो बाहर निकल के आए। और फिर जो है <clears throat> इसे शरबत पिला दिया जाता था और इसके बाद ये व्यक्ति लालदासी संप्रदाय का दीक्षित व्यक्ति माना जाता था। और इसके बाद अपन बात करें लालदासी संप्रदाय के संदर्भ में, तो संप्रदाय के जो उपदेश हैं, वो वाणी नामक ग्रंथ में जो है <clears throat> संग्रहित किए गए हैं। फिर जो है एक ग्रंथ है लालदास जी का, वो भी आप यहाँ लिख सकते हो कि लालदास की चेतावनियां करके, क्या करके, लालदास की चेतावनियां नामक जो ग्रंथ है वो लालदास जी का लिखा हुआ ग्रंथ है और उसमें इस लालदासी संप्रदाय के उपदेशों का जो है हमें वर्णन मिलता है। तो संत लालदास जी के संदर्भ में दोस्तों अपन ने अब तक पढ़ा संत लालदास जी के बारे में कि पिता का नाम हमें चांदमल मिलता है, माता की जहां तक बात करते हैं तो माता का नाम समदा मिलता है, पत्नी का नाम भागोरी मिलता है, पुत्री का नाम हमें स्वरूपा मिलता है। जन्म स्थान की बात करें तो इनका जो जन्म स्थान था वो धोली दीव था और धोली दो जगह जो है कहाँ पड़ती है, अलवर जिले में पड़ती है। फिर जो है वास्तविक नाम खुदाबख्श मैंने बताया, मूल रूप से ये मुस्लिम संप्रदाय से संबंधित थे। और मुख्य स्थल की बात करें तो मुख्य स्थल जो है इनका नगला जहाज भरतपुर में पड़ता है। कहाँ पड़ता है दोस्तों? भरतपुर में पड़ता है। और इनके द्वारा जो पंथ चलाया गया उस पंथ को हम लालदासी संप्रदाय के नाम से जानते हैं, समझ में। और सर्वाधिक जो इसकी मान्यता है वो मेव जाति में अलवर भरतपुर वाले क्षेत्र में है। शिक्षा जो है गद्दन चिश्ती से इन्होंने प्राप्त की थी और गधे पर बैठा करके जो है इसे में दीक्षित करने से पहले काला मुंह करके पूरी जो है गांव में इसे घुमाया जाता है। तो ये जो है गधे पर बैठा करके इसका काला मुंह कर दिया जाता था और फिर जो है इसको दीक्षा दे दी जाती थी और शरबत पिलाया जाता था। इस तरह की मान्यता जो है लालदासी संप्रदाय में हमें दोस्तों मिलती है। मैं भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। और कुछ विद्यार्थी जो हैं ऐसा कमेंट करते हैं कि स्पीड बहुत कम है, बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, तो आप YouTube पे दोस्तों स्पीड को बढ़ा करके देख लीजिए करें। आप स्पीड को बढ़ाने का ऑप्शन है वहाँ रहता है, तो आप स्पीड को बढ़ा करके देख सकते हैं। अगर कुछ चीज़ हमें अच्छी करवानी हो दोस्तों, मैं भी मैं ये गारंटी लेता हूँ कि मैं एक बार जो पढ़ाता हूँ आपके समझ आएगा, ये मेरा वादा है। लेकिन स्पीड का मेरे पास कोई भी जो है <clears throat> कहते हैं ना कि कोई भी विकल्प मेरे पास उपलब्ध नहीं है जो कि आप तक इतनी शीघ्रता से मैं प्रेषित कर सकूं। हालांकि दोस्तों लिखा हुआ तो किताबों में बहुत मिलता है हमें, लेकिन थोड़ा क्या है कि थोड़ा डिटेल वाइज हमें कोई बताने वाला हो तो ज़्यादातर जो है स्मृतियां हमें याद रहती है इस तरह की। तो हमने आज संत लालदास जी की बात की है, संत धन्ना की बात की है, और फिर जो है <clears throat> संत पीपा के बारे में हम पिछली क्लास में पढ़ चुके थे। फिर एक दो और बात अपन यहाँ कर लेते हैं। तो एक महिला संत की बात यहाँ कर लेते हैं अपन, मीरा के बारे में। महिला संत मीरा की बात करते हैं तो मीरा के संदर्भ में आप डिटेल में थोड़ा लिखिएगा इनका कि इनके जो पिता थे प्रिय विद्यार्थियों, उनका नाम क्या मिलता है, रतन सिंह मिलता है। समझ में दोस्तों बात, मीरा के पिता का नाम हमें क्या मिलता है, रतन सिंह मिलता है। फिर जो है जन्म स्थान लिखिएगा, जन्म स्थान, और जन्म स्थान में लिखिएगा कुड़की। और ये जो कुड़की जगह है आपकी कहाँ पड़ती है? पाली में पड़ती है। कहाँ पड़ती है दोस्तों? पाली में पड़ती है। हालांकि इनका एक जन्म स्थान बाजोली भी बताया जाता है। क्या बताया जाता है? आपको ये नहीं करना है दोस्तों, आपको ये बाजोली कभी भी नहीं करना है ऑप्शन के अंदर, क्योंकि ये हिंदी साहित्य का विषय है और एक आधुनिक विद्वान है नारायण सिंह भाटी, उनके द्वारा इनका जो जन्म स्थान है वो बाजोली बताया जाता है। तो आपको जब भी पूछा जाए तो कुड़की ही लिखना है आपको दोस्तों, समझ में आई? इनका जन्म स्थान कुड़की। और फिर जो है गुरु का नाम, हालांकि मैंने रैदास पढ़ाया था तो बता दिया था आपको, तो गुरु जो है रैदास जी थे इनके। कौन थे गुरु? <clears throat> संत रैदास जी इनके गुरु थे। फिर जो है पति का नाम लिखिएगा, पति का नाम इस तरह से लिखिए आप, भोजराज। क्या लिखोगे? भोजराज। ये भोजराज जो है महाराणा सांगा है, मेवाड़ के शासक महाराणा सांगा, जिन्हें कर्नल जेम्स टोड ने सैनिकों का भग्ना आवेश कहा है। तो ये महाराणा सांगा के पुत्र थे जिनके शरीर पर अस्सी घाव थे। आपको पता है, एक आंख, एक हाथ, एक कान, एक नाक वगैरह मुख्य रूप से इसके अंग नहीं थे। और घोड़े पर पहले जो है इनको पूरी तरह से रस्सियों से बांधा जाता था युद्ध करने से पूर्व महाराणा सांगा को, फिर जो है युद्ध के लिए निकलते थे। समझ में दोस्तों? तो भोजराज इनके पुत्र थे महाराणा सांगा के, जो कि पति किसके? मीराबाई के। तो पति का नाम आपसे पूछा जाए, बहुत बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछ लिया गया है, तो आप जब भी इनके जो है पति का नाम आपसे पूछा जाए तो आप उत्तर क्या दोगे? भोजराज दोगे। समझ में दोस्तों? फिर जो है उपाधि की बात करते हैं, तो मीराबाई को कुछ उपाधियां मिली हुई हैं। एक तो इनकी उपाधि है संत शिरोमणि। क्या मिलती है? संत शिरोमणि। पहली उपाधि में तो आप लिखिएगा संत शिरोमणि करके इन्हें जाना जाता है राजस्थान में। दूसरी जो महत्वपूर्ण बहुत बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है वो इंपॉर्टेंट करके आप लिख लीजिएगा, राजस्थान की राधा, राजस्थान की राधा कहा जाता है। समझ में आई दोस्तों? फिर जो है इनकी भक्ति के बारे में पूछ लिया जाता है कि इनकी भक्ति कैसी थी, तो या तो आपको ऑप्शन में मिले सखा भाव की, तो आपको सखा भाव करना है। सखा भाव आपको नहीं दिया जाए तो आप माधुर्य भाव करते हैं। क्या करते हैं? माधुर्य भाव की। समझ में आई दोस्तों? और पति रूप में जो है कृष्ण की पूजा किया करती थी पति मान करके मीराबाई, इस तरह का माना जाता है। लेकिन आपको भक्ति के रूप यही देंगे, माधुर्य भाव या सखा भाव की जो है इनकी भक्ति मानी जाती है। समझ में आई दोस्तों? फिर जो है इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जिनके संदर्भ में जो है पूछ लिया जाता है बहुत बार।
और जो इनके पति हैं भोजराज, इनकी बात चलो बाद में करेंगे, पहले आप रचनाओं के बारे में थोड़ा लिख लीजिएगा। तो एक तो इनकी रचना मिलती है पदावली, या पदावलियां लिखा हुआ मिले आपको तो वो रचना किसकी है? मीराबाई की है। फिर जो इनकी रचना है सत्यभामा जी, सत्यभामा जी नू रूसणो, इनकी रचना का नाम क्या है दूसरी का? सत्यभामा जी नू रूसणो। फिर जो है इनकी एक ए, हमें रचना मिलती है रुक्मणी मंगल करके, रुक्मणी मंगल नाम से एक पुस्तक का रचना इन्होंने की है। और एक पुस्तक है नरसी मेहतारी हुंडी, नरसी मेहतारी हुंडी, इस तरह की रचना भी इनके द्वारा की गई। फिर जो है एक व्यक्ति में रत्ना खाती, कौन जी? रत्ना खाती। इन रत्ना खाती ने जो है इन्होंने इन्होंने एक ग्रंथ की रचना की मीरा के निर्देशन में, यानी मीरा के कहने पर रत्ना खाती ने एक ग्रंथ की रचना की। उस ग्रंथ का नाम लिख लीजिए आप, नरसी जी रो मायरो, नरसी जी रो मायरो। ये ग्रंथ किसके द्वारा रचित है? रत्ना खाती के द्वारा। और किसके कहने पर रत्ना खाती ने ये लिखा? मीराबाई के कहने पर। ये प्रश्न बहुत बार जो है पूछा जा चुका है। तो मेड़ता में एक मंदिर है, मेड़ता के अंदर एक मंदिर है जिसे कहते हैं चार भुजा मंदिर, चार भुजा मंदिर, और इसे मीराबाई का मंदिर भी कहते हैं। और अन्य मंदिर की अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो अन्य जो मंदिर हैं, अन्य मंदिर की अगर हम बात करते हैं तो अन्य मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में भी है। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में भी मीराबाई का जो है हमें मंदिर मिलता है। तो <clears throat> मीरा कहते हैं कि भगवान कृष्ण के जिस काले रंग की मूर्ति की पूजा किया करती थी, वह मूर्ति वर्तमान में एक जगह है, जयपुर के अंदर एक मंदिर है जगत शिरोमणि का, जगत शिरोमणि। ये मानसिंह की जो पत्नी थी कनकावती, उसने अपने बेटे जगत सिंह की याद में बनाया था, जो कि जयपुर के आमेर के महलों में ये मंदिर बनाया गया था जगत शिरोमणि का। वहां पर कहते हैं कृष्ण की वही काले रंग की मूर्ति है जिसकी पूजा जो है मीरा के द्वारा किया की, की जाती थी। तो कनकावती ने जो है इस मंदिर का निर्माण करवाया था अपने बेटे जगत सिंह की याद में। समझ में आई दोस्तों बात? फिर जो है आप बात कर लीजिए निधन की। तो इनका जो निधन हुआ दोस्तों वो एक स्थान पड़ता है डाकोर, और ये डाकोर जो है इसको द्वारका भी बोलते हैं, समझ में आई? और ये डाकोर स्थान कहाँ पड़ता है? गुजरात में।
डाकोर जगह कहते हैं कि यहाँ भगवान कृष्ण की जो मूर्ति है उसमें विलीन हो गई थी मीरा, और उनकी चुनड़ी आज भी वहां पर है उस मूर्ति पर जिसकी पूजा की जाती है। फिर जो है एक छोटा सा बात अपन यहाँ कर लेते हैं, कई बार इनका पूछ लिया जाता है कि बचपन का नाम क्या है, तो मीरा का जो बचपन का नाम था दोस्तों, मेरे पास जगह का अभाव है, मैं यहीं लिख रहा हूँ, तो बचपन का नाम पेमल मिलता है। समझ में आई दोस्तों बात, क्या मिलता है? पेमल मिलता है हमें। और विक्रमादित्य के द्वारा इन्हें जो है जहर भी दिया गया था, जिसे पीने से इनको कुछ नहीं हुआ। कहते हैं कि इनके देवर विक्रमादित्य ने इनको काफी जो है यातनाएं दी थी, क्योंकि उन्हें साध संगत में जाना पसंद नहीं था। और मीराबाई का प्राय यह दैनिक दिनचर्या थी कि मज भजन कीर्तन करना, क्योंकि जो इनके पति हैं भोजराज, ये भोजराज जो है आपको पता है कि राणा सांगा ने एक युद्ध लड़ा था, जिसे हम जो है 1517 के अंदर युद्ध हुआ था, खातोली का युद्ध। कौन सा युद्ध दोस्तों? खातोली का युद्ध हुआ था, जिसमें भोजराज की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। और उसके बाद जो है कृष्ण भक्ति में विलीन हो गई थी मीरा। तो मीरा के पिता पूछे जाए तो रतन सिंह, जन्म का स्थान कुड़की, कुड़की जो कि पाली में पड़ता है, गुरु रैदास है, पति भोजराज है, महाराणा सांगा के पुत्र थे भोजराज। तो उपाधि संत शिरोमणि कहते हैं, राजस्थान की राधा भी कहते हैं, भक्ति सगा भाव या माधुर्य भाव की, ठीक है। और पति रूप में पूजा करती थी भगवान कृष्ण की। रचनाएं पदावलियां, सत्यभामा जी रो, रूह रुसनो, रुक्मणी मंगल, नरसिंह मेहतारी हुंडी और रत्ना खाती ने नरसिंह जीरो मायरो नामक रचना का रचना की थी मीरा के निर्देशन में। मेड़ता में चारभुजानाथ मंदिर है, उसे मीरा का मंदिर कहते हैं। और अन्य मंदिर मैंने आपको बताया कि चित्तौड़गढ़ दुर्ग में जो है अन्य मंदिर मीराबाई का बना हुआ है। तो यहाँ तक किसी को किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं हुई होगी दोस्तों। तो आप ATULYA RAS ONLINE CLASSES से यूं ही जुड़े रहे, आपको इत्मीनान से सब कुछ जो है करवाया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है किसी प्रकार की। तो विजिबल होगा दोस्तों। फिर जो है आगे बढ़ते हैं हम, आगे एक बात कर लेते हैं महिला संत की ही, गौरी बाई। कौन सी बाई दोस्तों? गौरी बाई की बात कर लेते हैं। तो गौरी बाई का जो जन्म स्थान है वो है आपका डूंगरपुर। कौन सा है जी? डूंगरपुर है। केवल आपको गौरी बाई के बा-, बारे में आपको एक ही बात याद रखनी है, इनकी उपाधि। और ये काफी बार प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो इनकी जो उपाधि है वो है बागड़ की मीरा। समझिए दोस्तों, बागड़ की मीरा कहा जाता है किसको? गौरी बाई को कहा जाता है। और आपको पता है कि महारावल शिव सिंह ने बालमुकुंद मंदिर का निर्माण भी डूंगरपुर में करवाया था इनके लिए, गौरीबाई के। वो कोई ज्यादा विशेष बात नहीं है, केवल आपको यह याद रखना है कि गौरीबाई एक महिला संत है जिनका संबंध डीबी लिख रहा हूं मैं यहाँ, डूंगरपुर और बांसवाड़ा यानी बागड़ प्रदेश से रहा था, इसीलिए इनको क्या कहते हैं कि बागड़ की मीरा के नाम से जानते हैं।
फिर जो है थोड़ी सी हम आगामी बात कर लेते हैं प्रिय विद्यार्थियों। एक संत और है छोटे से, जिनमें ज़्यादा वर्णन तो नहीं है, थोड़ा सा आप लिख लीजिएगा दोस्तों। एक संत मिलते हैं सुंदरदास। सुंदरदास कई बार प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो सुंदरदास जो है इनका जन्म क्योंकि राजस्थान से संबंधित है ये, तो पूछा जा सकता है। तो जन्म स्थान दौसा है और दौसा राजस्थान में पड़ता है, आपको पता है कि दूसरा पूर्वी जिला है हमारा राजस्थान का, पहला धौलपुर है। तो दौसा में कहते हैं कि पंद्रह सौ छियानवे में इनका जन्म हुआ था संत सुंदरदास की जब अपन बात करते हैं। और सुंदरदास ने टोटल कहते हैं कि बयालीस ग्रंथों की रचना की। कितने ग्रंथों की रचना की? बयालीस ग्रंथों को लिखा था। और हिंदी साहित्य में हमें ऐसा मिलता है कि ये जो श्रृंगार रस जो होते हैं, श्रृंगार रस हिंदी साहित्य में रसों की बात होते हैं होती है, तो श्रृंगार रस के ये घोर विरोधी थे। क्या थे? घोर विरोधी थे। इस तरह की बात हमें मिलती है हिंदी साहित्य की जब बात करते हैं। तो फिर जो सुंदरदास है, इनके गुरु का नाम हमें मिलता है, लिखिएगा दादू दयाल। क्या मिलता है? दादू दयाल। सुंदरदास की बात हालांकि हम मिस्किन दास, सुंदरदास, रज्जब जी और इनकी बात जो है मैं आपसे कर चुका हूँ। तो दादू दयाल जो है इनके क्या हुए? गुरु हुए थे। और जो है सुंदर ग्रंथावली का संकलन अगर बात करें, इनके संदर्भ में एक सुंदर ग्रंथावली है जो कि लिखी गई है, उसका संकलन हरिनारायण पुरोहित करके एक विद्वान है, उन्होंने किया था। हालांकि आपको लिखना नहीं है, ऐसा प्रश्न आपसे नहीं पूछा जाएगा। और एक बात इनकी विशेष थी कि जितने भी संत हुए, जब हिंदी साहित्य में ऐसा वर्णन इनका मिलता है कि जितने भी संत हुए तो संतों में सर्वाधिक पढ़े लिखे थे। ये क्या थे? सर्वाधिक पढ़े लिखे व्यक्ति थे। सर्वाधिक पढ़े लिखे व्यक्ति तब के धनी कौन थे? सुंदरदास थे। हालांकि संत जो हैं लगभग निरक्षर ही माने जाते हैं, जैसे कबीर है अपने आप को क्या मानते हैं? निरक्षर मानते हैं। और ऐसा दोहा भी लिखते हैं कि मसी कागज छुयो नहीं, कलम गही नहीं हाथ, इस तरह का कि मैंने कभी कागज को छुआ नहीं है, कलम कभी पकड़ी नहीं है, इस तरह का कबीर जो है लिखते भी हैं कि मैं बिल्कुल अनपढ़ आदमी हूँ, खुद को अनपढ़ मानते हैं। लेकिन सुंदरदास जो है सबसे पढ़े लिखे संतों में माने जाते हैं। फिर जो है एक संत मिलते हैं भक्त कवि दुर्लभ। भक्त कवि दुर्लभ मिलते हैं, इनकी बात अपन कर लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ देखिएगा कि जो दुर्लभ जी हुए हैं, इनका जो जन्म स्थान है वो वागड़ क्षेत्र ही है। जन्म कहाँ? वागड़ प्रदेश में या वागड़ क्षेत्र में आप लिख सकते हो। तो विक्रमी संवत में हुआ था, कहते हैं कि सत्रह सौ तिरपन विक्रमी संवत था तब इनका जन्म हुआ था। ऐसा पूर्णति जो है वह हमें नहीं मिलता है क्लियरली, लेकिन फिर भी ऐसे अनुमान जो है लगाए जाते हैं।
और कृष्ण भक्ति के इन्होंने उपदेश दिए थे। और कार्य क्षेत्र जो है इनका वो डूंगरपुर और बांसवाड़ा रहा था। बागड़ प्रदेश में कौन सा, एक तो डूंगरपुर है, दूसरा क्या है, बांसवाड़ा है। तो मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप समझ जाएंगे। बस एक प्रश्न जो कि बहुत बार प्रतियोगी परीक्षाओं में जो है पूछा जाता है, तो इन्हें राजस्थान के इन्हें राजस्थान के नरी सिंह कई जगह लिखा हुआ मिलता है या नरसिंह कहते हैं, राजस्थान के नरसिंह कहते हैं। समझ में दोस्तों बात? तो इन्हें राजस्थान का नरसिंह कहा जाता है। किसको? भक्त कवि दुर्लभ को कहा जाता है। तो मैं भी बहुत अच्छे से आपको समझ आ रहा है प्रिय विद्यार्थियों, और फिर भी किसी प्रकार की आपको कोई दिक्कत लगे तो आप जो है कमेंट जो कमेंट बॉक्स है आपका, उसके माध्यम से आप जो है हमारे तक प्रेषित कर सकते हैं और बता सकते हैं कि इस तरह की अमुक दिक्कत जो है मुझे आ रही है, तो उसका निराकरण हमारी पूरी ATULYA RAS online team की ओर से किया जाएगा। और बहुत अच्छा लगता है जब आप लोगों के कमेंट आते हैं। आपका स्नेह हमारे प्रति यूं ही बना रहे, हम जो है दिन प्रतिदिन आपके लिए जो है कार्यरत हैं और अच्छा मैटर देने का प्रयास हमेशा करते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ दोस्तों जो है इसी क्लास को मैं विराम देते हुए नेक्स्ट अपन आगामी क्लास में बात करेंगे। तब तक के लिए मैं सुनील बादू आपसे इजाजत चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।